कच्चे तेल के दाम फिर से बढ़ रहे हैं। कच्चा तेल यानी कि क्रूड ऑयल, जिससे पेट्रोल डीजल वगैरह निकलता है, जो हम अपने गाड़ी में डालते हैं, किसान अपने पंप में डालते हैं और उससे और भी चीज़ें बनते हैं, जैसे कि बहुत सारे टायर जो है सिर्फ रबड़ से नहीं बनते हैं, जो पेंट आपके घर में लगता है, जिस पेट बॉटल से आप पानी पीते हैं, ये सब कच्चे तेल से निकल के आता है। और जब कच्चे तेल के दाम बढ़ते हैं तो पूरे मार्केट में सारी चीज़ों के दाम धीरे धीरे बढ़ सकते हैं। इसीलिए कच्चे तेल जब कच्चे तेल का जब दाम बढ़ता है तो सारे इकोनॉमिस्ट, सारे अर्थशास्त्री थोड़ा सा डर जाते हैं, सोचते हैं कि क्या होने वाला है। यह है कच्चे तेल का खेल। एक बार हम देखते हैं कि मोदी सरकार के लिए ये क्यों थोड़ा सा एक चुनौती के तौर पे आ सकता है। फरवरी 2016 में कच्चे तेल का दाम, ये ब्रेंट क्रूड है, कच्चे तेल का दाम सिर्फ 27 डॉलर प्रति बैरल पे उतर आया था और दो साल बाद क्या होगा, पचहत्तर रुपए, पचहत्तर डॉलर प्रति बैरल पे चला गया है, यानी कि लगभग तीन गुना बढ़ गया है कच्चे तेल का भाव। उस वक्त जो पेट्रोल का दाम था उससे बढ़ गया है पेट्रोल का दाम, इसलिए क्योंकि पेट्रोल और डीजल दोनों डीकंट्रोल्ड है। जैसे कच्चे तेल का दाम बढ़ेगा उसी तरीके से आ, हमारे पेट्रोल डीजल का दाम भी बढ़ेगा। भारत जो कच्चा तेल निर्यात आयात करता है, इंपोर्ट करता है, तीन साल में पहली बार पेट्रोल एक क्रूड ऑयल इंपोर्ट बिल जिसको कहते हैं वो 100 बिलियन डॉलर से ज्यादा हो सकता है, यानी कि साढ़े छह लाख करोड़ रुपए से ज्यादा इस साल हो सकता है। तीन साल 2016 में बहुत कम था, 2017 में भी थोड़ा सा कम था क्योंकि कच्चे तेल का दाम 30, 35, 50 के आसपास था और इस साल कहा जा रहा है कि पैंसठ से 75 डॉलर प्रति बैरल पे जाएगा। आपको याद होगा कि नरेंद्र मोदी जी ने कहा था कि वो खुश नसीब है, उनका नसीब अच्छा है कि कच्चे तेल का भाव कम हो रहा है और इससे पेट्रोल डीजल का दाम कम हो रहा है। वो नसीब वाले प्राइम मिनिस्टर हैं एक तरीके से। तो क्या ये खुश नसीबी बदनसीबी में बदल सकती है? आखिरी साल है, चुनावी साल है, अगर कच्चे तेल का भाव बढ़ेगा तो क्या-क्या करना पड़ेगा, एक बार हम देखते हैं। क्या होता है कि जब हम पेट्रोल या डीजल खरीदते हैं, पेट्रोल और डीजल जो डीलर प्राइस होता है पेट्रोल का, जिस रेट पे डीलर के पास जाता है, उस पर लगभग चौवन प्रतिशत टैक्स सिर्फ सरकार लेती है, सेंटर लेती है। अगर डीलर कच्चे तेल का भाव बढ़ता रहेगा, थोड़े दिनों में क्या होगा कि अगर चलिए अभी आज पैंसठ है, अगर भारत जो कच्चा तेल खरीदता है, कल जाके अगर वो सौ डॉलर हुआ तो कहीं ना कहीं सरकार को ये जो एक्साइज ड्यूटी वो डालती है उसको कम करना पड़ेगा। ये यूपीए सरकार ने भी किया था, मोदी सरकार को भी करना पड़ेगा, ताकि मैं और आप जब हम लोग जाते हैं पेट्रोल पंप पे हमको उतना न देना पड़े। हम ज़्यादा ज़रूर ले देंगे, लेकिन कुछ भार ज़रूर सरकार भी उठाएगी। तो इससे क्या होगा, जैसे टैक्स अगर बढ़ेगा, कच्चे तेल का दाम बढ़ेगा और टैक्स कम हुआ, तो इससे चुनावी साल में सरकार के बजट पर असर पड़ सकता है। हमारा जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का जो गैप होता है, जिसके चलते करंट अकाउंट डेफिसिट होता है, और जो फिस्कल डेफिसिट है, बहुत सारा जो फिस्कल डेफिसिट है, वित्तीय घाटा है, राजकोषीय घाटा है, कच्चे तेल और पेट्रोलियम सेक्टर से जो टैक्स लिया जाता है, पेट्रोल कंपनियों से जो डिविडेंड लिया जाता है, इसको जोड़कर जितना पैसा आता है, इससे बहुत सारा फायदा एक तरीके से बोनांजा मोदी सरकार को पिछले चार साल में मिले हैं। अब लगता है आखिरी साल में वो बोनांजा घट सकता है। अब कच्चे तेल का दाम बढ़ क्यों रहा है? इसका कारण है कि दुनिया के सबसे बड़े जो कच्चा तेल उत्पादन करते हैं, क्रूड ऑयल आउटपुट जिन देशों का है, वो जाहिर है कच्चे तेल का दाम बढ़ाना चाहेंगे और उनकी कोशिश अब धीरे-धीरे कामयाब हो रही है। नंबर टू, सबसे बड़े जो देश है दस, उसमें से नंबर टू है सऊदी अरब। नंबर तीन, आपको लगता होगा कि देखिए सारे जो कच्चे तेल बनाते, जो क्रूड ऑयल पेट्रोल जहां से आता है, हम बोलते हैं कि ये जरूर खाड़ी के देश होंगे, गल्फ कंट्रीज होंगे। जी नहीं, नंबर तीन रूस है। नंबर चार देखिए, ये भी खाड़ी का देश नहीं है, चीन है। नंबर पांच, नंबर पांच पे पहुंचेंगे हम तो तब जाके इराक, नंबर छह पे आप जाएंगे तो ईरान है, उस नंबर पांच पे कनाडा जाएंगे, जाएगा, और आप नंबर छह पे जाएंगे तो आप देखेंगे वहां पर जाके फिर से खाड़ी के देश आते हैं, इराक और उसके बाद ईरान आएगा। तो मैंने जैसे कहा रूस, चीन, कनाडा, उसके बाद इराक, ईरान, और फिर आ जाएगा ब्राजील। तो आठ नंबर पे आप देखेंगे तो ब्राजील। तो सिर्फ खाड़ी, खाड़ी के देश नहीं है यहां पर, यूएई आएगा, ब्राजील आएगा और कुवैत आएगा। तो कुछ खाड़ी के देश हैं और कुछ खाड़ी के देश नहीं हैं, और ये सारे मिलाकर आप अगर देखें तो इन सब में से कुछ हैं जिसको ओपेक कंट्री कहते हैं, और एक बड़ा प्रोड्यूसर रूस है, ओपेक ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज जिसको कहते हैं। वो मिलकर कच्चा तेल का कितना आउटपुट होगा, कितना उत्पादन होगा, ये तय करते हैं। अब उन्होंने घटाया है, तो हम अगर देखें ओपेक के देश और रूस ने मिलकर घटाया है। सऊदी अरब चाहता है कि कच्चे तेल का भाव 100 डॉलर से ऊपर जाए। क्यों चाहता है? क्योंकि अभी-अभी सऊदी अरब का सबसे बड़ा जो ऑयल कंपनी है सऊदी अरामको, इनका आईपीओ आने वाला है स्टॉक मार्केट पे। तो जितना कच्चे तेल का भाव ज्यादा बढ़ेगा उतना ज्यादा उनका वैल्यूएशन बढ़ेगा, उतना ज्यादा उनके स्टॉक का दाम बढ़ेगा। तो वो चाहते हैं कम से कम कुछ दिनों के लिए जब तक आईपीओ आ रहा है तब तक वो कच्चे तेल का दाम बढ़ा पाए, 100 डॉलर से ऊपर कर पाए। इसलिए सऊदी अरब, बाकी ओपेक देश और रूस ने मिलकर कच्चे तेल का जो उत्पादन है उसको घटा दिया है, ऑल आउटपुट को घटा दिया है। रूस ने अभी रिसेंटली पिछले महीने थोड़ा सा बढ़ाया भी था, लेकिन ओवरऑल उनका जो एक आप कह सकते हैं अलायंस है उसमें उन्होंने डिसाइड किया कि घटाएँगे, क्योंकि डिमांड कम है, हम उसको घटाएँगे, नहीं तो दाम इतने घट गए हैं। जैसे मैंने बताया 2016 के शुरू में 25 डॉलर पे आ गया था, उसमें सारे देश लॉस पे चल रहे थे और उस लेवल पे उनके लिए ये वाजिब नहीं था कि वो कच्चे तेल का उत्पादन कर सके। अब दुनिया भर में क्या हो रहा है, भारत को छोड़ के, भारत का भी ग्रोथ हो रहा है, लेकिन दुनिया भर में ग्रोथ ज्यादा हो रहा है। 2016 से दुनिया भर में ग्रोथ वापस आया है, विकास दर बढ़ा है, और जैसे विकास दर बढ़ेगा उतना ही डिमांड बढ़ेगा, चीजों के लिए डिमांड बढ़ेगा, इलेक्ट्रिसिटी का डिमांड बढ़ेगा, प्लेन ज्यादा चलेंगे, <coughs> ट्रैफिक ज्यादा बढ़ेगा, गाड़ियाँ ज्यादा बढ़ेंगी, इलेक्ट रबर ज्यादा चलेगा, टायर ज्यादा चलेगी, पेंटिंग ज्यादा होगी। तो इससे जैसे विकास बढ़ेगा उसके साथ साथ पेट्रोल और कच्चे तेल के प्रोडक्ट्स का की खपत भी ज्यादा बढ़ेगी। तो एक तरफ ऑयल आउटपुट मैंने कहा कम हुआ है, साथ में आ, सब डिमांड भी बढ़ गया। अब सप्लाई कम है, आउटपुट कम हो गया है, डिमांड यानी कि मांग बढ़ गई है कच्चे तेल की, और इसी के चलते जाहिर है कि दाम कच्चे तेल का बढ़ रहा है। अगर हम देखें कि कच्चे तेल के दाम मार्केट में सिर्फ डिमांड सप्लाई से नहीं बढ़ते हैं, कभी-कभी ये बढ़ते हैं तो स्पेक्यूलेशन यानी कि अटकलबाजी से बढ़ते हैं, और अटकलबाजी से जब बढ़ते हैं तो पहले ही बढ़ जाते हैं। जैसे कि जो कच्चे तेल के ट्रेडर होते हैं, क्रूड ऑयल ट्रेडर, वो फ्यूचर्स ट्रेडिंग करते हैं कि अगले महीने, दो महीने, तीन महीने बाद कच्चे तेल का दाम कितना होगा। और इसमें एक्चुअल ट्रेड नहीं होता, ये नहीं कि मैंने कच्चे तेल को खरीद लिया, ये नहीं होता, सिर्फ फ्यूचर्स पेपर पे ट्रेडिंग होता है। और जैसे ही लोगों को लगता है कि मांग बढ़ने वाली है, या यहाँ पे सीरिया में युद्ध हो रहा है, या इराक में कोई बम फट गया, तो ऐसी चीजों में क्या होता है, कच्चे तेल का दाम स्पेक्यूलेटिव अटकलबाजी बढ़ जाती है। और जब अटकलबाजी बढ़ती है तो कच्चे तेल का दुकान में, मार्केट में जाके अगर किसी देश को कच्चा तेल खरीदना पड़ेगा तो उन पर भी असर होता है और ये बोझ उनको भी उठाना पड़ता है। ये है प्रॉब्लम कि स्पेक्यूलेशन यानी कि अटकलबाजी से भी कच्चे तेल का दाम बढ़ता है। जब 150 160 डॉलर प्रति बैरल पे चला, चला गया था कच्चा तेल, उसमें भी इसका एक बड़ा कारण था फाइनेंशियल स्पेक्यूलेशन यानी कि वित्तीय अटकलबाजी कच्चे तेल में। अच्छा, अब इसका असर जैसे मैंने बोला कि चुनावी साल है, इसका असर भारत पे पड़ेगा, भारत को भी इसका बोझ उठाना होगा। लेकिन आगे हम देखेंगे कि क्या भारत के लिए ये 100 डॉलर से ज्यादा अगर हो जाए प्रति बैरल, जो सऊदी अरब चाहती है, अगर वो हो जाए तो क्या अच्छे दिन के जगह हमारे लिए बुरे दिन आ जाएँगे? क्या तेल हमारे एक तरीके से हमारे अच्छे दिन तेल लेने चले जाएँगे? या, और ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्या अमेरिका आएगी पूरे दुनिया को कच्चे तेल के बढ़ते भाव से बचाने के लिए? ये मैं क्या क्यों कह रहा हूं, एक छोटे से ब्रेक के बाद बताऊँगा।
तो सिंपल समाचार में आज हम सवाल उठा रहे हैं, जो कच्चे तेल के दाम बढ़ रहे हैं, क्या इससे भारत के लिए भी आएँगे बुरे दिन? क्योंकि जब कच्चे तेल का दाम बढ़ता है तो भारत के बजट चलाने में, देश के बज का बजट चलाने में प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि बहुत सारा टैक्स कच्चे तेल या ऑयल मार्केटिंग कंपनी या ऑयल कंपनी से डिविडेंड वगैरह आने से सरकार चलता है, वित्तीय घाटा कम रखा जाता है और हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। या इस क्या अमेरिका, मैंने ब्रेक से पहले बोला था, क्या अमेरिका आकर हमें बचाएगा और जितने भी विकासशील देश हैं उनको बचाएगा, कच्चे तेल का जो खेल है, जो जिस तरीके से बढ़ रहा है तेल, उसको काबू में रखेगा। क्यों कह रहे हैं हम? क्योंकि America shale oil shale oil का दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक है। शेल ऑयल का डिपॉजिट बाकी बताया जाता है कि जैसे चीन में, इसराइल में, अमेरिका से ज़्यादा हो सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा उत्पादन अभी अमेरिका करता है। और अब इसमें एक मज़ेदार बात है, मैंने पिछले सेगमेंट में आपको बताया था कि दुनिया के 10 सबसे बड़े देशों में ऑयल प्रोड्यूसिंग, यानी कि जहाँ पर क्रूड ऑयल, कच्चा तेल का उत्पादन होता है, उन देशों में नंबर टू पर सऊदी अरेबिया है, नंबर तीन पर रूस है, नंबर तीन चार पर चीन है। नंबर वन कौन है? नंबर वन अमेरिका है। अमेरिका क्यों है? क्योंकि शेल ऑयल अमेरिका तैयार करती है, उत्पादन, शेल ऑयल का उत्पादन करती है। शेल ऑयल क्या है? शेल यानी कि एक पत्थर, पोरस पत्थर, पत्थर के बीच में तेल बहुत आसानी से निकाला जाता है, इसको गर्म करके निकाला जाता है, जिसको फ्रैकिंग कहते हैं, और उसको निकाल के थोड़ा थोड़ा हल्का सा अर्थक्वेक सा फील भी होता है बहुत जगह पे जहां पे ये होता है, इससे तेल निकलता है। इस तेल को निकालने का तकनीक काफी सस्ता है और साथ में जो तेल निकलता है वो जिसको हम स्वीट क्रूड कहते हैं, लाइट क्रूड कहते हैं, उस तरीके का तेल निकलता है, जिससे पेट्रोल वगैरह निकालना बहुत आसान होता है। शेल ऑयल 40 डॉलर प्रति बैरल पर भी काफी मुनाफेदार होता है, इससे काफी मुनाफा होता है। सिर्फ अगर 40 डॉलर भी इंटरनेशनल जो पेट्रोल क्रूड प्राइस है वो रहे। बहुत सारे देश ऐसे हैं जैसे वेनेजुएला है, 70 डॉलर के नीचे वो तेल का उत्पादन नहीं कर पाती है, मुनाफा नहीं होता है। ईरान देखेंगे तो 60-65 के आसपास उनको मुनाफा होता है, उससे नीचे ब्रेक इवन लेवल है उनके लिए। तो ये जो है 40 पे भी हो सकता है। तो जब पेट्रोल के दाम बढ़ जाते हैं, ये <coughs> क्रूड ऑयल के दाम बढ़ जाते हैं, तब क्या होता है, शेल ऑयल प्रोडक्शन शुरू हो जाता है, ज्यादा बढ़ जाता है, शेल ऑयल का सप्लाई बढ़ जाता है। और जब ये उत्पादन बढ़ जाता है तो क्या होता है, सप्लाई बढ़ जाता है पेट्रोल का, सब सारे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का, और उससे फिर से इंटरनेशनल क्रूड प्राइस है जो नीचे चला जाता है। इसलिए पिछले दो दिन में ही जैसे ही सऊदी अरब ने आउटपुट कट किया है ओपेक देशों ने, shale oil supply, shale oil reserve जो अमेरिका में जो पड़ा हुआ है शेल ऑयल, वो बढ़ गया है। बहुत सारे जो रिफाइनरी है, जो शेल ऑयल के रिफाइनरी है, वो फिर से ऑनलाइन आ गए हैं और सप्लाई बढ़ गया है और इससे दाम घटे हैं। फिर भी जो विशेषज्ञ हैं वो मानते हैं <clears throat> कि शेल ऑयल के सप्लाई से अगर कच्चा तेल 100 डॉलर पर बैरल के पार भी जाए, ज़्यादा दिन वहां पर नहीं टिकेगा, क्योंकि शेल ऑयल का सप्लाई काफ़ी आ जाएगा। और इसलिए वो कहते हैं कि लगभग पैंसठ से पचहत्तर डॉलर प्रति बैरल के आसपास रहेगा। लेकिन याद रखिए कि पिछले साल तक ये 50 डॉलर पे था, उससे पहले वो 30-32 डॉलर पे चल रहा था, तो ये भी दुगना डेढ़ गुना होगा और इससे भी प्रॉब्लम होंगे हमारे लिए। अब आपको बताता हूं कि ये जब होंगे सारे दाम बढ़ेंगे। पेट्रोल तो आप जानते हैं, लेकिन टायर में भी बहुत सारे पेट्रो प्रोडक्ट से होते हैं, सिर्फ रबर से नहीं होता। ये पेट बॉटल थोड़े छिप गए हैं, पेट बॉटल आप जानते हैं जिसमें आप पानी पीते हैं, लिपस्टिक, कॉस्मेटिक्स, सारे आपका जो लैपटॉप है, फोन है, जितने भी प्लास्टिक पदार्थ आप यूज करते हैं, कपड़े पहनते हैं पॉलिएस्टर के, सब कुछ पेट्रो प्रोडक्ट्स हैं। इन सब के दाम बढ़ सकते हैं क्योंकि सारे में जैसे क्रूड का दाम बढ़ेगा वो पास ऑन होंगे हमारे लिए, इससे इन्फ्लेशन हो सकता है। और इसलिए हम कह रहे हैं कि ये चुनावी साल है। चुनावी साल में क्या होता है? चुनावी साल में सरकार कोशिश करती है खर्चा बढ़ाए, लोगों को कुछ पैसे दे, लोगों तक चीजें पहुंचाए, महंगाई ना हो। यूपीए सरकार के टाइम पे महंगाई इतनी बढ़ गई थी कि जब हमारे रिपोर्टर जाते थे ग्राउंड लेवल से, उन, वो सिर्फ एक ही चीज कहते थे कि महंगाई बहुत ज्यादा है, महंगाई कम होना चाहिए। <coughs> कच्चे तेल के दाम अगर बढ़ेंगे तो महंगाई पर असर पड़ेगा ही पड़ेगा। और इसलिए सिंपल समाचार में हम कह रहे हैं आज कि ये जो आखिरी चुनावी साल है, कहीं ये कच्चे तेल के खेल के कारण चुनौती वाला साल ना हो जाए मोदी जी के लिए, और इनको किसी तरीके से इसको रोक के रखना पड़ेगा, किसी तरीके से रोक के रखना पड़ेगा। और इसका हम देखेंगे अगले साल में क्या होता है। आज का सिंपल समाचार यहीं तक।